नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू मैई चानल, मेरा नाम शिबिन, हम आज इस वीडियो टूटोरल में देखेंगे, रैंटक्ट पी ओएस बिलिंग सोफ्ट्विएर में कौन-कौन सा तरीका में बारकूड बना सकता है, और बारकूड बनाना में आपका काम इतना आसान कैसा हो जाएंगे, यह आप इस वीडियो में देख लीजिए, यह जो हमारा जो रैंटक्ट पी ओएस बिलिंग सोफ्ट्वर का होम स्क्रीन आपको इस तरीका सा दिखता है, आप देख लीजिए, ब्स ब्यूटिफुल होम स्क्रीन है, इसमें आपको कोई भी नया प्रोड़क्ट डाल दे रहा हूं, इधर एक प्रोड़क्ट का नाम आपने डाल दो, इसमें बॉल्क आड़ करने के लिए भी ऑप्शन है, डिक्स्क्रिप्शन में आपने डाल दिये डबल एक्सल साइस, जो भी आपने साइस आपको वगेरा इसमें डाल सकता है, और 1,900 इसमें आपने पर प्राइस, अब कोई भी प्राइस अपने डाल सकता है इसमें, और रियोडर पोइंड जो है, पांच पीस रखा और सेम साइस का हंडर पीस आगे, पांच पीस क्या है, वो मिनिमम स्टोक मेंटेन के लिए, जब यह आपने जो हंडर पीस जो आया ना, यह सेल करके सेल करके ज सक्सेस्फुली सेव, आपने इसको क्लोस कर दिए, आपने सीधा जाएए अपना बार कोड में, आप इधर जाएए कुर्ता ब्लैक, देखो, यह जो इतरम सापने स्लेट के दिए इसमें, आपने क्वांटिटी जाल दिया आपने अपने बार कोड़ पंड़ इसको, ठीक है मातर, उसका टिक कर दिए, बाकि सब अन्टिक कर दिए इसमें, और इसमें आप जाएए, देखो, ऊपर आपको दिखाए देए, बहुत सारे ओप्शन्स आपको दिखाए देए, बहुत सारे ओप्शन्स आपको दिखाए देए, बहुत सारे ओप्शन्स, देरस लोट ओफ का यह डीटिल आगे फुर आपका कुरता का साइस आगया बारकोड आगया और आपका दुकान का नाम सबसे नीचे आजाती है और दूसरा ओप्षिन क्या है और यह जो ज़ुट बारकोड वन में आपने क्लिक कर दीजिये देखो इसमें क्या है टू इंच भई वर निंचे य यह तू इंच भई वर निजिये मोस्टली कॉमनली यूज करने वाले एक साइस बारकोड गा कुरता जो प्रड़क का नाम आगया राइट आगया बारकोड आगया अपना तकंबिनी का नाम आगया इदर नीचे और दूसरे क्या इधर देखो जनरेट बारकोड यानि यह फ वाइदा होंगे और देखो टू इंच बारकोड इसमें क्या हुआइदा इसमें क्या है इसमें प्रैस नहीं है उल्ली प्रोड़क का नाम और साइस है यह कोई कस्टम रहिसा भी पूस्ता है इसले करके हमने यह भी विना कर रखा हुआ है बारकोड डाला हुआ है और दूस यह सारे इसमें होते हैं, इसमें हमने बिनाया हुआ है, रेंटक पीओ इसमें, यह जो देखो आपने बहुत छोटा सा स्टिकर 30 mm, by 50 mm, 30 mm, यानि 3 cm, 3 cm by 1.5 cm, बहुत छोटा स्टिकर है, यह आपको इसलिए जैसा जुलरी लोग है, जुलरी यानि, यह जुलरी मालूम है न, यह जो ओर्नमन स्वगरा बनाता है, यह लोगों के लिए यह वाला बारकोड़, यह जो पाकेटे हैं बहुत चोटा लगाता है, उसमें चिपकाने के लिए यह बारकोड़ स्तमाल करता है, ठीक है, यह उसके लिए लगाया हुआ है, और दूसरा और एक साइस इसमें डाले 13 x 15 वो अलग डिसाइन यह इसमें गाली यह उन्हों प्रोड़क्क नाम आएगा प्राइस आएगा बार्कोड आएंगे यह ना 2 इंच भाई 40 स्टिकर मैंने पहले बताए ना 40 यानी यह के फोर सीट में 40 स्टिकर वाला जो प्रिंट हो जाएंगे इसमें यह वला स्टिकर वाल मेरे इसमें खो एम एमम्रप आएगा प्राइस आएगा साइस आएंगा यह फी टु यणिच्वाइ 1एंच का बरकोड बहुत अच्छा बरकोड यह वह बहुत सजलता है और यह दे阜ो रिये बरकोड यह दुवरण बरकोड स्के लिए चलता है जो इसका लोग है अबना तो आपको सारे का सारे डिसाइन और साइस आपको राइंडग पी ओएस बिलिंग सफ्थिर में बारकूड तुरंत मिल जाएंगे आप इसमें एक्सल सीट से भी बुल्क अप्लोड कर सकता है प्रोड़क्स वह मेंने पेले एक वीडियो भी मिना रखा हुआ है उसमें से क्या ह होते हैं आपको कंटिन्यू यानी कंटिन्यू करके आपको बारकूड प्रंट करने के लिए अप्शन मिला हुआ है यानी तीन तीन असार चार असार जबी प्रोड़क्ट होती है आपको तो एक्सल सीट से अप्लोड कर जिए वन पाई डालें के गोई रोद नहीं सारे यहां है बोग ताइम लेके उसके बाद जो कस्टमर्स है यानि हारत का जो जितना भी कस्टमर्स है उनन लोग हमें आइडिया दिया यह यह इसा बिना दो यह इसा गुमा दो यह इसा भिला दो वालकि हमें आइडिया मिला यह आइडिया का हिसाब से एकदम रिफाइंड कर स्टाइब्लFF करें पिरह निजीछ करने के लिए आपको इतना आसान होती है एक ना यह इसा इसा सोप्ट वेर आपको आसान हो जयाएंगी तो आपने देख लिए भारकोर के लेकि लगा दो पृंट के लगा दो अपने अ कखे अपना शेल्फ में रख दीजिए जब भी कस्टम राएंगे तक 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 स्कान करके अपना सेल कर दो आपका दुकान का सेल्स और सिस्टम्स आपको इतना येसियर स्टैंट प्रोफेशनल कर सकता है और एवन आप एक लड़का को बठाता है अपना दुकान के अंदर उसके लिए एक you know seller पानल भी दर बेना के दे सकते हैं आपको यानी आप ने किदर भी बाहर जाना है हम देखो बिसनस लोगो होती हैहम बाहर जाना ज़रूरी हैं तो आपने बाहर गुमने भिनना जाना जूरूरी है आपने अक लड़का को बिठा दिया उनको आपने हंट् product price है सब कुछ है आप उसको हाथ में देदो उसको sale panel बना के देदो ताकि उन्होंने मात्र sale कर सकता है और कोई option यह जितना भी buttons देख रहे हैं आजी आपको यह सारे के सारे accurate नहीं होंगे जबी वो salesman का user ID में password में login करने के वक्त उसको मात्र sale करने के लिए दो बटन है यह काली एक लफस्टेड में बटन दिख रहे हैं मात्र यही चालू होती है बाकि कुछ भी चालू नहीं होती है तो आपने आपने जो purchase किया price वगेरा आपका salesman नहीं देखेंगे तो इस तरीका से सारे system इस rain duck POS में आपको मिल जाएंगे thank you for watching this video thank you bye bye